हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको blackheads और whiteheads के Treatment के बारे में बताऊंगी। हमारे चेहरे और शरीर पर blackheads और whiteheads तब बन जाते हैं जब हमारी स्किन के pores, dead skin cells, skin में बनने वाले ऑयल्स और स्किन के ऊपर रहने वाले बैक्टीरिया से भरकर बंद हो जाते हैं। इन बंद हुए पोर्स में जिनका मुख खुला रहता है उस पर हवा की गंदगी जमने से उनका रंग काला पड़ जाता है। उन्हें हम blackheads या ओपन कॉमेडॉन्स कहते हैं। और जिन पोर्स का मुख बंद रहता है वो देखने में सफ़ेद दानों की तरह दिखाई देते हैं, उन्हें हम वाइट हेड्स या क्लोज्ड कॉमेडॉन्स कहते हैं। जब लोगों को blackheads और वाइट हेड्स हो जाते हैं वो लोग अक्सर इन्हें दबा दबा कर निकालने की कोशिश करते हैं। ऐसा करना बहुत गलत है। दबा कर निकालने से पहले तो हाथ की गंदगी स्किन पर लगती है। दूसरा, जब blackheads या वाइट हेड्स स्किन के अंदर से बाहर आता है तो उसके अंदर के सारे बैक्टीरिया स्किन पर फैल जाते हैं और उससे स्किन को काफ़ी इरिटेशन और इन्फेक्शन हो जाता है, जिससे हमारी स्किन पर काले धब्बे और पिंपल्स बनने लगते हैं। तीसरा, दबाने से स्किन के पोर्स का मुंह खुल जाता है और वो बड़े हो जाते हैं और कई बार स्किन पर स्कार्स भी रह जाते हैं। अब मैं आपको blackheads और वाइट हेड्स का Treatment बताती हूँ। इनको निकालने के लिए कई लोग स्क्रब बताते हैं, स्टीम यानी भाप लगाना बताते हैं, blackheads निकालने वाली स्ट्रिप्स या पट्टियों का इस्तेमाल बताते हैं, या फिर चारकोल, बेसन, चावल आदि के मास्क का उपयोग बताते हैं। इन सब तरीकों को करने से छोटे-छोटे blackheads और स्किन का ऑयल तो निकल जाता है, लेकिन बड़े blackheads और वाइट हेड्स नहीं निकलते हैं। दूसरा कॉमन Treatment जो बताया जाता है वो है बेंजोइल पेरोक्साइड जेल का लगाना। ये पिंपल्स के Treatment के लिए अच्छा है, लेकिन blackheads और वाइट हेड्स में ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होता है। blackheads और वाइट हेड्स से छुटकारा पाने के लिए मैं आपको सबसे सुरक्षित, सरल और अच्छा तरीका बता रही हूँ। जिन लोगों की स्किन बहुत ऑयली है वे लोग रोज़ रात को सोने के पहले अपना चेहरा हल्के गर्म पानी और सैलिसिलिक एसिड फेस वॉश लगाकर वॉश करें। ये फेस वॉश आपको सिप्ला कंपनी की सैलिसिलिक फोम 2% फेस वॉश के नाम से, salicylic DS foam face wash के नाम से और नाइडस फार्मा की Nid wash fort face wash के नाम से, जिसमें सैलिसिलिक एसिड के साथ glycolic acid, aloe vera extract और विटामिन ई भी हैं, मिल जाएंगी। ये सारी फेस वॉश आपको केमिस्ट की शॉप पर मिलेंगी। इसमें से कोई भी एक फेस वॉश को लेकर धीरे-धीरे पूरे फेस पर मलना, इसको रगड़ना नहीं है। ये फेस वॉशेस बिना रगड़े ही आपकी स्किन से एक्स्ट्रा ऑयल निकालेंगी और आपकी स्किन पर जमे डेड सेल्स को भी साफ कर देंगी। पहले सिर्फ रात को यूज़ करना है, फिर यदि अच्छा सूट करे तो सुबह और रात दोनों को आप इस फेस वॉश को यूज़ कर सकते हैं। सैलिसिलिक एसिड फोम से फेस वॉश करने के बाद जब आप स्किन पर blackheads, whiteheads को साफ करने वाली दवाई लगाते हो तो वो अच्छी तरह से अंदर जाकर असर करती है। इन दवाइयों में सबसे अच्छी, अच्छी तरह से टॉलरेट होने वाली दवाई है 0.1% Adapalene Gel. इसको डेली रात को फेस वॉश करने के बाद blackheads और whiteheads पर लगाना चाहिए। धीरे-धीरे blackheads और whiteheads सूख कर झड़ जाते हैं और अपने पीछे ओपन पोर्स नहीं छोड़ते हैं। जो Treatment मैंने आपको यहाँ पे बताया है, इसके साथ आप हफ्ते में एक बार बेसन का मास्क या चारकोल का मास्क भी लगाओगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जिन लोगों की स्किन ड्राई या नॉर्मल है उन्हें फेस वॉश की ज़रूरत नहीं है। वे लोग रात को सिर्फ नॉर्मल पानी से फेस वॉश करके 0.1% Adapalene Gel लगा सकते हैं। 2 से 3 हफ्ते में blackheads और whiteheads साफ हो जाएंगे। अंत में मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहती हूँ। रेटिनो ए क्रीम या उस फैमिली का कोई भी प्रोडक्ट जैसे ऐडापालीन जेल, टैज़ारोटेन जेल आदि आपकी स्किन को सनलाइट से सेंसिटिव कर देते हैं। इसलिए जब भी आप इन्हें यूज़ करें तो सिर्फ रात को यूज़ करें और दिन के टाइम 30 टू 40 SPF का सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है और आपके blackheads और whiteheads साफ करने के लिए इस दवाई से आपको बहुत मदद मिलेगी। Thank you.